Welcome to the tech Yatra. My name is Nishant और आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं कि select and selectmany operator LINQ में कैसे काम करते हैं। आज की वीडियो के लिए मैंने कुछ क्वेश्चंस फिगर आउट किए हैं जिनको हम वन बाय वन समझने वाले हैं। सो सबसे पहले पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं, that is what is projection in LINQ. तो लिंक में प्रोजेक्शन एक मैकेनिज्म होता है जिसको यूज करके आप डेटा सोर्स से डेटा को select कर सकते हैं। जब आप select ऑपरेटर को यूज़ करेंगे तो जिस फॉर्म में आपका डेटा सोर्स था आप सेम फॉर्म में भी डेटा को select कर सकते हैं, या उस डेटा सोर्स पे कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करने के बाद न्यू फॉर्म में भी डेटा को select कर सकते हैं। हमारे पास लिंक में दो प्रोजेक्शन मेथड या ऑपरेटर्स होते हैं, आप उसको मेथड भी बोल सकते हैं या ऑपरेटर भी, ठीक है। Number 1 select and then number 2 selectmany. सबसे पहले बात कर लेते हैं कि लिंक में select ऑपरेटर क्या होता है एंड then वो कैसे काम करता है। तो एज you know कि एसक्यूएल जो क्वेरी होती है वहाँ पे भी हमारे पास क्या होता था, एक select क्लोज होता था जो क्या काम करता था, जो टेबल से कॉलम्स को रिट्रीव करता था, ठीक है। एंड वो हमारे ऊपर डिपेंड होता था कि हम उस टेबल के सारे के सारे कॉलम को रिट्रीव करना चाह रहे हैं या उस टेबल के कुछ कॉलम्स को हम रिट्रीव करना चाह रहे हैं। सेम वे में लिंक क्वेरी में हमारा select ऑपरेटर काम करता है, ठीक है। तो आप select ऑपरेटर की हेल्प से स्पेसिफाई कर सकते हैं कि आपको सारी की सारी प्रॉपर्टीज डेटा सोर्स की select करनी है या आपको कुछ पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज को select करना है, ठीक है। हम इसका एग्जाम्पल समझ लेते हैं। तो एग्जाम्पल में क्या होता है कि आप देखिएगा, मैं आपको पहले एक बार एग्जाम्पल ही दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्या काम किया है, अगर आप देखेंगे सॉल्यूशन एक्सप्लोरर में तो मैंने क्लास बनाई है select ऑपरेटर की, ठीक है। तो select ऑपरेटर में मैंने कुछ अलग अलग मेथड्स हैं जिनको मैं वन बाय वन समझाऊंगा। उससे पहले मैंने क्या काम किया, यहाँ पे एक एम्प्लॉय क्लास बना ली। एम्प्लॉय क्लास मैंने क्या काम किया इसलिए बनाई ताकि मेरे पास कुछ कलेक्शन हो, कुछ डेटा सोर्स हो एम्प्लॉय का, जिस पर मैं select ऑपरेटर को परफॉर्म कर पाऊँ। तो एम्प्लॉय क्लास के अंदर मेरे पास ID, first name, last name and salary, ये चार प्रॉपर्टीज थी। और यहाँ पे एक मेथड था get employees. Get employees method में मैंने क्या काम किया है, इसमें कुछ प्रॉपर्टीज फिल कर दी, ठीक, कुछ ऑब्जेक्ट्स फिल कर दिए एम्प्लॉय टाइप के, एंड then वो डेटा रिटर्न कर दिया, ठीक है। अब क्या हुआ कि जो मेरे पास फर्स्ट मेथड था select मेथड, ठीक है, यहाँ पे मैंने क्या काम किया, यहाँ पे एक बेसिक क्वेरी लिखी, ठीक है, from employee in employees dot get employees method. Get employees dot get employees method इसलिए लिखा क्योंकि ये मेथड आपको क्या काम करने वाला है, एक लिस्ट रिटर्न करने वाला है, किस टाइप की, एम्प्लॉय टाइप की, ठीक है। तो यहीं पे मेथड कॉल हुआ और यहीं पे वो आपको लिस्ट रिटर्न कर देगा। एंड then मैंने क्या काम किया, select एम्प्लॉय किया, किसका मतलब सारे एम्प्लॉयज को select कर लो, ठीक है। तो ये वाला पार्ट तो हो गया मेरा क्वेरी, ठीक है।
और ये वाला पार्ट हो गया मेरा टू लिस्ट। ये मैंने क्या काम किया आप देखिएगा, मैंने दोनों चीज़ें सेम क्वेरी में परफॉर्म कर दी। अगर मैं इन दोनों को अलग अलग स्टेटमेंट में लिखता तो फर्स्ट क्वेरी मेरी यहाँ तक होती, ठीक है। उस केस में क्या हुआ, इस केस में आपने क्वेरी को जस्ट क्रिएट किया है तो क्वेरी आपकी एग्जीक्यूट नहीं होगी। अगर आपको अपनी इस क्वेरी को एग्जीक्यूट करना है तो आपको कुछ मेथड को इस पर परफॉर्म करना पड़ेगा, लाइक टू लिस्ट या फॉर ईच लूप। अगर आप इन दोनों में से कोई भी मेथड इस पर अप्लाई करेंगे तब जाके आपकी क्वेरी एग्जीक्यूट होगी, ठीक है। तो अब जैसे मैंने यहाँ पे डॉट टू लिस्ट लगा दिया तब आपकी क्वेरी यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगी, ठीक है। अब हम क्या काम करते हैं, सबसे पहले इस बेसिक मेथड को एक बार समझ लेते हैं जो क्या है select मेथड, ठीक है। तो मैंने क्या काम किया है, program.cs में मैंने इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है, ठीक है। तो मैं क्या काम करता हूँ, जो ये select operator क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया है एंड then मैं इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने के बाद इसका select मेथड कॉल कर देता हूँ, ठीक है। फिर देखते हैं कि ये कैसे काम करेगा। ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है बिल्ड होने में, ठीक है। अब ये बिल्ड हो गया, ठीक है। तो मेरा कोड यहाँ पे चल गया। मैंने सबसे पहले select ऑपरेटर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, फिर उस क्लास का select मेथड कॉल कर दिया। select मेथड में क्या हुआ कि सबसे पहले जब ये क्वेरी एग्जीक्यूट होने जाएगी ना, तो पहले इस क्वेरी में employee dot get employees method call हो जाएगा। तो वो इस मेथड पे आ गए employees dot get employees, क्योंकि ये स्टैटिक मेथड था इसलिए यहाँ पे हमने एम्प्लॉय क्लास का ऑब्जेक्ट बनाए बिना एम्प्लॉय क्लास में डॉट लगा के उस मेथड को कॉल कर लिया, because it is status method, ठीक है। अब उसने क्या काम कर देगा, वो आपको ये लिस्ट रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो इस लिस्ट में क्या आते हैं, आपके 6 एम्प्लॉयज थे, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, तो जब आप बेसिक क्वेरी पे जाएंगे तो यहाँ पे क्या हुआ, आपका लिस्ट ऑफ एम्प्लॉय मिला, ठीक है। अगर आप इसमें टू लिस्ट ना लगाते तो यहाँ पे इसका जो रिटर्न टाइप होता है वो क्या होता है, आइन्यूमरेबल ऑफ एम्प्लॉय, ठीक है। अब उसके बाद मैंने क्या काम किया, जो लिस्ट ऑफ एम्प्लॉय था बेसिक क्वेरी, उस पर मैंने फॉर ईच लूप चला दिया एंड then मैं सबको उनको प्रिंट कर दूंगा, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे कंसोल पे सारे के सारे जो एम्प्लॉयज थे 6 के 6 एम्प्लॉय का वहाँ पे आईडी और नेम प्रिंट हो गया है, ठीक है। अब क्या हुआ, मैंने यहाँ पे, और ये जो मैंने मेथड यूज किया फ्रॉम से स्टार्ट होता है, एज you know कि ये हमारा query syntax होता है, ठीक है। और सेम काम मैंने यहाँ पे किया है method syntax को यूज करके। तो यहाँ पे मैंने employee dot get employees dot to list कर दिया, तो ये भी आपको एक लिस्ट रिटर्न कर देगा, ठीक है। अब क्या हुआ, आप उस लिस्ट पे फॉर लूप चला के सारे के सारे एम्प्लॉयज को फिर से प्रिंट कर देंगे। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 6 एम्प्लॉय और प्रिंट हो गए, ठीक है। तो I think आपको ये समझ में आया होगा। अब हम क्या काम करते हैं, मैं बाकी के मेथड्स को भी एक बार यहाँ पे अनब्रेक कर देता हूँ, क्योंकि बाय वन बाय वन हम सबको ही कॉल करने वाले हैं। एंड then इसको तो हमने समझ लिया, इसको मैं कमेंट कर दूंगा, ठीक है। एक बार इसको चला के भी छोड़ देते हैं ताकि अगली बार हमें वेट ना करना पड़े।
अब हम यहाँ पे आ जाते हैं अपने आगे। अब हमने पढ़ा था कि सिंपली हम क्या काम करेंगे, अगर हमें सारी प्रॉपर्टीज select करनी थी सेम फॉर्म में तो हम सिंपली select को यूज़ कर सकते हैं, राइट। अब क्या हुआ, let's say आपको क्या काम करना था, कुछ प्रॉपर्टीज को select करना था। अब यहाँ पे पहले समझते हैं कि let's say आपको सिर्फ एक सिंगल प्रॉपर्टी को select करना है, ठीक है। तो जब भी आप किसी जो डेटा की लिस्ट थी उसमें से, राइट, अगर आप सिंगल प्रॉपर्टी को रिटर्न करेंगे तो वो प्रॉपर्टी जिस टाइप की होगा उस टाइप का लिस्ट आपको एज ए रिटर्न मिलेगा, ठीक है। सपोज कीजिएगा आपको एक आईडी select करनी थी, ठीक है, सब एम्प्लॉयज़ की, तो इस और वो आप जो आईडी select कर रहे थे वो मल्टीपल एम्प्लॉयज़ की जो लिस्ट थी उसमें से select कर रहे थे, तो आपका जो रिटर्न टाइप होगा वो किस टाइप का होगा, लिस्ट ऑफ इंटीजर। और अगर आप सब एम्प्लॉयज़ के नाम select कर रहे थे तो नाम तो स्ट्रिंग टाइप का होता है और एक लिस्ट में मल्टीपल एम्प्लॉयज़ होते हैं, तो जो आपका रिटर्न टाइप आएगा वो आएगा लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग, ठीक है। अब इसको देख लेते हैं कि जब हमें सिंगल प्रॉपर्टी को अगर इनहेरिट करना, I mean access करना है तो हम कैसे करेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या काम किया, मैंने ना आपको हर क्वेरी दोनों तरीके से समझानी है, query syntax भी एंड then method syntax भी। तो क्या हुआ कि यहाँ पे मैं क्या काम करने आ रहा हूँ, एम्प्लॉय की आईडी select करने आ रहा हूँ, वो भी सब एम्प्लॉयज़ की, क्योंकि मैंने यहाँ पे कोई वेयर क्लोज नहीं दिया है, कोई वेयर कंडीशन नहीं दी है, इसका मतलब वो सारे एम्प्लॉयज़ की आईडी select करेगा। तो क्या क्वेरी है, from employee in employee dot get employees. तो ये तो हो गया आपका प्रोजेक्शन, I mean initialisation, ठीक है। यहाँ पे आपने इनिशियलाइजेशन कर दिया, फिर देते हैं हम वेयर क्लोज जो कि होती है कंडीशन, कंडीशन कोई नहीं दी। फिर आ गया select एम्प्लॉय डॉट आईडी कि हर एक एम्प्लॉय की जो आईडी है वो select कर लो एंड then to list, ठीक है। तो ये आपको किस टाइप का डेटा देगा, लिस्ट ऑफ इंटीजर, ठीक है। तो ये अब आपको हर एक एम्प्लॉय की आईडी रिटर्न कर देगा। आप उसको फॉर ईच लूप करके यहाँ पे प्रिंट करा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वो सबकी आईडी प्रिंट हो जाएगी। फिर मैं आ जाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब मैं देखिएगा मैं क्या काम कर रहा हूँ, मैं अब करने जा रहा हूँ यूज method syntax. इस बार मैंने लास्ट में टू लिस्ट नहीं किया, तो मैंने क्या काम किया, एम्प्लॉयज में dot get employees method call किया और डॉट लगा के मैंने select मेथड को कॉल कर दिया, और select मेथड के अंदर lambda expression में employee equals to employee dot ID को select कर लो, ठीक है। अब जब मैंने यहाँ पे टू लिस्ट रिटर्न नहीं किया तो इसने मेरे को क्या रिटर्न किया, आइन्यूमरेबल ऑफ टी, ठीक है। और पता है अगर आपको आइन्यूमरेबल ऑफ टी को अगर एक्सेस करना है तो आप क्या काम कर सकते हैं, अभी वो क्वेरी सिर्फ क्रिएट हुई है, एग्जीक्यूट नहीं हुई। एग्जीक्यूट कब होगी, या तो आप डॉट टू लिस्ट लगा लें या उस पर फॉर ईच मेथड को कॉल कर दे। तो यहाँ पे मैंने क्या काम किया, उस पर फॉर ईच मेथड को कॉल कर दिया, तो क्या काम करेगा, हर एक आईडी का आपको जो आईडी थी वो यहाँ पे प्रिंट कर देगा। तो मैंने इसको नेक्स्ट कर दिया। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो उसने सारा का सारा कोड यहाँ पे प्रिंट कर दिया, ठीक है। अब आगे बढ़ लेते हैं। तो हमें समझ में आ गया कि हम सिंगल प्रॉपर्टी को कैसे select करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि लेट से हमें क्या काम करना था, select ऑपरेटर की हेल्प से कुछ प्रॉपर्टीज को एक्सेस करना था, I mean select करना था मोर देन वन प्रॉपर्टीज, ठीक है। अब वो दो तरीके से हो सकती है, या तो क्या हुआ कि आपको कोई कॉम्प्लेक्स टाइप यूज कर रहे थे और सेम टाइप की कुछ प्रॉपर्टीज आपको एक्सेस करनी थी, ठीक है, select करनी थी, या हो सकता है कि आपको डिफरेंट क्लास की कुछ प्रॉपर्टीज को इनहेरिट करना था, तो आप उस टाइम पे अनोनिमस टाइप भी यूज कर सकते हैं। इसका मतलब आप क्या काम कराएंगे, एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे एंड then उस ऑब्जेक्ट में उन प्रॉपर्टीज को फिल कर सकते हैं एंड then वो select हो जाएंगे। तो इसका भी एग्जाम्पल देख लेते हैं ये कैसे होने वाला है। अब हम क्या काम करते हैं, ये फंक्शन कॉल कर देते हैं select मल्टी प्रॉपर्टीज। जो मल्टी प्रॉपर्टीज मेथड है इसमें क्या हुआ आप देखिएगा, मैंने सेम यहाँ पे गेट एम्प्लॉइज मेथड था, ठीक है। एम्प्लॉय क्लास की प्रॉपर्टी मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ, ID, first name, last name और सैलरी, ठीक है। अब मैंने क्या काम किया, मेरे को इसमें से फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और सैलरी ये तीन कॉलम select करने थे। तो क्या काम करेंगे, from employee in employee dot get employees method, ये हो गया इनिशियलाइजेशन। इनिशियलाइजेशन के बाद select, select में आपने क्या काम किया, आपने बोला कि आपको कोई पर्टिकुलर कॉलम select नहीं करना, आपने एक न्यू एम्प्लॉय टाइप का ऑब्जेक्ट बना के उसमें ये तीन प्रॉपर्टी चाहिए हर एक एम्प्लॉय की, ठीक है। तो उसने ये तीनों प्रॉपर्टी को यहाँ पे वो फुलफिल कर देगा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने टू लिस्ट नहीं लगाया तो ये आइन्यूमरेबल ऑफ एम्प्लॉय देगा। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा क्वेरी को, लिंक क्वेरी को, तो वो कब एग्जीक्यूट होगी, या तो जब फॉर ईच लूप चले या आपका टू लिस्ट, मैं उसमें टू लिस्ट मेथड को कॉल कर दूं। तो यहाँ पे फॉर ईच लूप चलाए तो इसने क्या काम कर देगा, अब ये वन बाय वन सबको प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो देखते हैं सबका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम यहाँ पे प्रिंट हो गया होगा। हाँ, तो first name last name, first name last name and then salary, सबका प्रिंट हो गया। अब क्या बात करते हैं कि सेम जो हमने query syntax से समझा था, अब इसको method syntax से समझ लेते हैं। तो method syntax में क्या काम करेंगे, employee dot get employees dot select, और select के अंदर lambda expression में लिख दिया कि एम्प्लॉय इक्वल्स टू हमें न्यू एम्प्लॉय का ऑब्जेक्ट चाहिए, और जो एम्प्लॉय का न्यू ऑब्जेक्ट है उसमें तीन प्रॉपर्टी चाहिए, first name, last name and salary, ठीक है। और यहीं कहीं पे मैंने उसको टू लिस्ट कर दिया। तो यहाँ पे जैसे टू लिस्ट करूंगा तो क्या होगा, जो हमारी लिंक क्वेरी थी वो यहीं पे ही मेरी एग्जीक्यूट हो जाएगी। और फिर मैंने क्या काम किया, फॉर ईच लूप का यूज करके उनको प्रिंट करा दिया, ठीक है। तो सेम काम हमने किया है जो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ, आप इस इमेज में भी जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि how to project the data to anonymous type using a LINQ I mean LINQ operator और मेथड, ठीक है। अभी क्या हुआ, अगर आप देखेंगे तो जो मैं डेटा फिल कर रहा था ना यहाँ पे, तो मैं कुछ प्रॉपर्टी select कर रहा था, पर वो सेम टाइप की select कर रहा था जिस टाइप का डेटा सोर्स था, ठीक है। पर अब मेरे को क्या काम करना है, कुछ प्रॉपर्टी select करनी है, पर मेरे को अनोनिमस टाइप का एक ऑब्जेक्ट बनाना है एंड then उस ऑब्जेक्ट में मेरे को उन प्रॉपर्टीज को कंटेन्स करके तब select करना है, ठीक है। तो अब इस केस में क्या करने वाले हैं, इस केस में हम क्या काम करेंगे, मैंने एक मेथड बनाया हुआ है, उसको समझने के लिए उस मेथड को मैं कॉल कर दे रहा हूँ। मेथड का नाम है select अनोनिमस ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, पहले query syntax से मैंने सही वही काम कर लिया। यहाँ पे initialization from employee in employee dot get employees method. तो यहाँ पे आपको एम्प्लॉय का डेटा मिला, लिस्ट मिल गई, उसमें से आपने क्या काम कर लिया, select न्यू। तो आप लास्ट मेथड में क्या काम कर रहे थे, select न्यू एम्प्लॉय, आप न्यू एम्प्लॉय टाइप का एक ऑब्जेक्ट ले रहे थे, ठीक है। यहाँ पे आप क्या काम करेंगे, सिर्फ एक न्यू ऑब्जेक्ट लेंगे, राइट, हमें नहीं पता वो किस टाइप का, तो वो किस टाइप का हो गया, अनोनिमस टाइप का। और वहाँ पे आपने जो आपको कीज चाहिए जैसे कि first name, last name and salary, वो सब डिफाइन कर दी एंड then उनमें जो डेटा था वो एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट का डेटा आपने उसमें असाइन कर दिया। तो ऐसे ऐसे करके वो क्या काम करेगा, सब एम्प्लॉयज का जो डेटा था वो न्यू अनोनिमस टाइप में उसको फुलफिल कर लेगा। एंड then ये क्वेरी अभी एग्जीक्यूट नहीं हुई, यहाँ पे जैसे मैं उसमें फॉर ईच चलाऊंगा वो क्वेरी यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगी। सेम काम हम method syntax से भी कर सकते हैं। बस क्या होता है कि ध्यान दें, method syntax में हम जो मेथड्स होते हैं डॉट लगा के उनको कॉल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जो method syntax था उसके थ्रू भी इनको प्रिंट करा दूंगा। तो यहाँ पे ये सारा का सारा डेटा प्रिंट हो गया है, ठीक है। आपको ये select के सारे के सारे यूज केसेस समझ में आ गए होंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम selectmany operator की, ठीक है। selectmany operator क्या काम करता है, तो जो आपके पास selectmany operator होता है वो कलेक्शन ऑफ कलेक्शन के जो एलिमेंट्स होते हैं ना उनको select करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। और जो कलेक्शन ऑफ कलेक्शन होता है that is also called nested collection, ठीक है। और जो selectmany क्या काम करेगा, जो आपका नेस्टेड कलेक्शन होता है ना उससे सिंगल रिजल्ट रिटर्न करता है, ठीक है। अब ये कैसे काम करेगा इसको एक बार समझ लेते हैं, ठीक है। तो selectmany operator ध्यान दें हमेशा कलेक्शन ऑफ कलेक्शन पे काम करेगा, इसका मतलब नेस्टेड कलेक्शन पे काम करेगा। और जो नेस्टेड कलेक्शन के एलिमेंट होंगे ये क्या काम करेगा, उनको जो कंबाइन करके उसके रिकॉर्ड्स को कंबाइन करके एक सिंगल रिजल्ट आपको रिटर्न कर देता है, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल हम समझ लेते हैं। तो मैंने क्या काम किया था, हम बाहर आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। मेरे को इसको एक बार ब्रेक करके दोबारा चलाना पड़ेगा। वो क्यों चलाना पड़ेगा, क्योंकि मैं आपको selectmany की क्लास दिखा देता हूँ।
तो मैंने क्या काम किया, उसका एग्जाम्पल समझाने के लिए एक स्टूडेंट नाम की क्लास बनाई है और स्टूडेंट नाम की क्लास में मेरे पास दो मेथड है, select many with complex types and then अगर selectmany का यूज़ करके आप डुप्लीकेट्स वैल्यूज़ को कैसे रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। अब मैंने किया क्या है, यहाँ पे एक selectmany operator के नाम से क्लास बनाई थी, ठीक है, और then उसमें अंदर जो मैंने क्लास का नाम था स्टूडेंट रखा था, उसके अंदर मेरे पास चार प्रॉपर्टीज़ थी, आईडी, नेम, ईमेल एंड जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या था, ये लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग थी, ठीक है। तो ये बताता है कि किस स्टूडेंट को कितनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आती है, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पे एक मेथड बना दिया था स्टेटिक, जो कि लिस्ट ऑफ स्टूडेंट रिटर्न करेगा, और उसमें मैंने कुछ डेटा फिल कर दिया था। तो आप यहाँ पे देखेंगे हर एक स्टूडेंट के लिए जो प्रोग्रामिंग थी, जो कि एक लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग प्रॉपर्टी थी, उसमें मैंने कुछ कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस मेंशन कर दी थी। जैसे कि जो जेम्स है, जेम्स को कौन कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है, C#, Java and C++। ऐसे बाकी लोगों को भी कुछ ना कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आती है, क्योंकि लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग है, इसलिए हम क्या काम करते हैं, इस यहाँ पे कॉमा सेपरेटेड स्ट्रिंग को होल्ड करके रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, जो एग्जाम्पल मेथड था, यहाँ पे समझिएगा कि यहाँ पे हमने एक नई लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग बनाई जिसमें मैंने दो नाम ले लिए, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या काम किया, लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग दी, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, यह है लिस्ट ऑफ नेम लिस्ट, क्या है, लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग, और स्ट्रिंग क्या होता है, स्ट्रिंग भी कैरेक्टर, एरे ऑफ कैरेक्टर होता है, ठीक है। तो मैंने क्या काम किया भाई, मेरे को जो एन्यूमरेबल ऑफ कैरेक्टर चाहिए था, ठीक है, मेरे को स्ट्रिंग के अंदर के भी जो एलिमेंट्स होते हैं वो select करने थे, कलेक्शन ऑफ कलेक्शन के या नेस्टेड कलेक्शन थे। तो यहाँ पे मैं यूज करूंगा selectmany, ठीक है। अब selectmany कैसे यूज करेंगे, यहाँ पे उसका एक एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। सेकंड, ये जो मेरा मेथड है ये है select many with complex types. तो मैं यहाँ पे क्या काम करने वाला हूँ, यहाँ पे मैं जो गेट स्टूडेंट मेथड है जिसमें मेरे पास मल्टीपल स्टूडेंट्स थे, ठीक है, मैं उसका उस एक डेटा लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है, और तो मैंने क्या काम किया, एक लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग है, ठीक है, मेरे को सारी की सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चाहिए थी, तो मैंने एक वेरिएबल लिया method syntax, उसमें क्या काम किया, student dot get students method call किया, तो सारे के सारे स्टूडेंट्स आ गए। मैंने selectmany को कॉल किया, selectmany ने क्या काम किया, मैं कि मेरे को निकाल दो कि जितने भी स्टूडेंट है ना, हर एक स्टूडेंट की जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो निकाल दो, और जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो क्या है, लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग। तो ये क्या हो गया, कलेक्शन ऑफ कलेक्शन पे हमने काम किया, किसकी हेल्प से, selectmany की हेल्प से। और मैंने यहीं पे क्या लगा दिया, टू लिस्ट, टू लिस्ट लगाया तो वो क्वेरी यहीं पे एग्जीक्यूट हो जाएगी, ठीक है। अब जब मेरे पास लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग आ गई थी, ठीक है, method syntax, ठीक है, उसके बाद आप उस पर फॉर ईच लूप चला के सारे के सारे जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी उनको आप प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है।
अब मैं इसको एक बार रन कर देता हूँ, रन करके एक बार देख लेते हैं कि ये कैसे काम करने वाला है। तो यहाँ पे कुछ selectmany के हम 2-3 एग्जाम्पल देखने वाले हैं कि selectmany projection complex data types के साथ कैसे काम करता है, मतलब क्लास के साथ, और डुप्लीकेट्स वैल्यूज को कैसे रिमूव करता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, method syntax को सारी की सारी स्टूडेंट्स की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की लिस्ट मिल गई, तो 12 लिस्ट थी, ठीक है। ये उसने लिस्ट बना दी एक स्ट्रिंग की। उसके बाद हमने क्या काम किया, यहाँ पे query syntax की, अगर मैं इसको क्वेरी के थ्रू एग्जीक्यूट करता तो कैसे करता। जब आप query syntax यूज करेंगे तो तब आपको उस केस में select यूज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हमने कैसे काम किया कि from student in student dot get students method, इसका मतलब स्टूडेंट इन स्टूडेंट लिस्ट। उसके बाद मेरे को क्या काम करना है, जो हर एक स्टूडेंट है, हर एक स्टूडेंट में भी एक प्रोग्रामिंग है, तो फिर मैंने डाल दिया from programming in student dot programming, और उसके अंदर से मैंने क्या select कर लिया, select प्रोग्राम, ठीक है। तो अगर आपको query syntax को फॉलो करना है तो select का यूज करना पड़ेगा और ऐसे, और अगर आप method syntax का यूज करेंगे तो आप selectmany की हेल्प से उस क्वेरी को इजीली लिख पाएंगे, ठीक है। अब क्या हुआ, जो मेरे पास डेटा आया था method syntax में एक लिस्ट आ गई थी, मैं उन सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यहाँ पे वन बाय वन प्रिंट करा दूंगा, ठीक है। वो सारी की सारी यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगी, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब हम सेकंड एग्जाम्पल समझने वाले हैं। सेकंड एग्जाम्पल हमारा होने वाला है कि जो selectmany की हेल्प से हम डुप्लीकेट वैल्यूज को कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या काम किया, यहाँ पे मैंने एक मेथड लिया, ठीक है, method syntax. उससे पहले आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ कि जब मैं ये सारी की सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस प्रिंट करा रहा था, ये इसलिए प्रिंट करा पाया था क्योंकि मैंने क्या काम किया था, इन सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को निकाल के एक लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग में असाइन कर दिया था, ठीक है। अब मैंने बोला था कि सपोज कीजिएगा मेरे पास 3-4 लोग थे, सबको कुछ कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आते थे, तो चांसेस थे कि एक से ज़्यादा बंदे ऐसे हो सकते हैं जिनको सेम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती हो, ठीक है। और वो सब सारी की सारी लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग में चली गई, तो वहाँ पे डुप्लीकेसी हो गई, ठीक है। और कई बार हमें डुप्लीकेसी तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए डेटा में, तो हम क्या काम करते हैं, डिस्टिंक्ट मेथड का यूज करके उस डुप्लीकेसी को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है, और ताकि हमारे डेटा की जो यूनिकनेस है ना वो बनी रहे। तो यहाँ पे मैंने क्या काम किया, मैंने एक लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग ले लिया, method syntax equals to, यहाँ पे क्या काम किया, स्टूडेंट के dot get students method को लाया, तो मेरे पास यहाँ पे एक स्टूडेंट की लिस्ट मिल जाएगी। ये method syntax है, ठीक है। जो लिस्ट मिली उसमें मैंने selectmany कॉल किया। selectmany ने क्या काम किया, हर एक स्टूडेंट की जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस थी वो सब select कर ली। अब जो मेरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस थी उसमें मैंने क्या लगा दिया, डिस्टिंक्ट। डिस्टिंक्ट लगा दिया, इसका मतलब कोई भी duplicate value method syntax variable को असाइन नहीं होगी। तो यहाँ तक तो हो गई क्वेरी। फिर जैसे मैंने डॉट टू लिस्ट लगाया तो मेरी क्वेरी एग्जीक्यूट हो गई, एग्जीक्यूट हो गई तो मेरा method syntax वेरिएबल में डेटा आ गया। तो लास्ट टाइम जब मैं ये क्वेरी रन कर रहा था विदाउट डिस्टिंक्ट, तो मेरे पास 12 प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आ रही थी क्योंकि उसमें कुछ डुप्लीकेसी भी थी, ठीक है। अब सारी की सारी यूनिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आ गई। अब कितनी आई, 8, ठीक है। और अगर आपको query syntax से करना है तो ये दो लाइनें मैंने आपको बता दी थी कि पहले from student in students data, then अब क्योंकि हर एक स्टूडेंट के अंदर भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है, multiple programming language list of string, तो हर एक स्टूडेंट के स्टूडेंट लिस्ट के अंदर एक स्टूडेंट, then फिर उस स्टूडेंट की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में प्रोग्राम, ये इनिशियलाइजेशन हो गया, और फिर हमने select कर लिया प्रोग्राम, ठीक है। तो सारे के सारे मेरे पास प्रोग्राम या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आ गई। उसमें मैंने कॉल कर दिया डॉट डिस्टिंक्ट, तो ये मेरा कौन सा सिंटैक्स हुआ, ये हो गया मेरा मिक्स्ड query syntax. क्यों? क्योंकि जो ये वाला पार्ट था ये तो मैंने query syntax को फॉलो करके लिखा, ठीक है। फिर मेरे को डुप्लीकेसी हटानी थी, उसके लिए मैंने डॉट डिस्टिंक्ट मेथड का यूज किया, और फिर मैंने डॉट टू लिस्ट लगाया ताकि मैं उस क्वेरी को एग्जीक्यूट कर पाऊँ। तो मेरा ये डेटा यहाँ पे आ गया, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो query syntax में आपके पास एक डेटा आ गया जिसमें 8 प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, और उन सबको फिर आप वन बाय वन प्रिंट कर देंगे, ठीक है। तो वो भी यहाँ पे प्रिंट हो गई, क्लियर। अब क्या हुआ कि मेरे को लगता है कि आपको select एंड selectmany का यूज बिल्कुल समझ में आया होगा, ठीक है। select का यूज होता है किसी भी टेबल से या किसी भी ऑब्जेक्ट से कुछ कॉलम्स को select करना है, कुछ फील्ड्स या प्रॉपर्टीज को select करना। अब आप कोई सिंगल प्रॉपर्टी भी select करते हैं कर सकते हैं किसी ऑब्जेक्ट से, मल्टीपल प्रॉपर्टी भी select कर सकते हैं, सेम फॉर्म में भी डेटा को select कर सकते हैं, एंड अनोनिमस टाइप की एक फॉर्म बना के उसमें भी डेटा को select कर सकते हैं। selectmany operator क्या काम करता है, जो कलेक्शन ऑफ कलेक्शन या जो नेस्टेड कलेक्शन होते हैं उनसे डेटा को रिट्रीव करने का काम करता है। सपोज कीजिएगा कि हमारे पास एक लिस्ट ऑफ स्टूडेंट है, ठीक है। तो स्टूडेंट की एक लिस्ट हो गई और हर एक स्टूडेंट क्या काम कर सकता है, मल्टीपल सब्जेक्ट्स को पढ़ सकता है। तो हर एक स्टूडेंट के अंदर सब्जेक्ट्स की एक लिस्ट हो गई जो कि हो गई लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग। तो हम क्या काम कर सकते हैं, list of selectmany की हेल्प से हर एक स्टूडेंट की जो डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स की लिस्ट थी उन सब की एक लिस्ट select कर सकते हैं, एंड then फिर उस पर भी फॉर लूप लगा सकते हैं। जब तक आप डॉट टू लिस्ट या जब तक आप डॉट टू लिस्ट या फॉर ईच मेथड यूज नहीं करते, ठीक है, तब तक आपकी क्वेरी सिर्फ क्रिएटेड होती है, वो एग्जीक्यूट नहीं होती है। अगर आपको अपनी क्वेरी को एग्जीक्यूट करना है तो आपको डॉट टू लिस्ट या फॉर ईच को यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो I think आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप यूट्यूब पे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको वहीं पे रिप्लाई कर दूंगा। एंड then अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो please like, share and subscribe and hit the bell icon. Thank you. Let's connect in next video. Bye.